YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आप सभी कामना करता हूं आप सभी ठीक होंगे, बेहतर होंगे। हरियाणा सरकार बड़ा महा धमाका और ये महाकरारा झटका गरीब BPL राशन कार्ड वालों को है, पीला गुलाबी वालों को सरसों का तेल, बीपीएल, गेहूं, चीनी ये नहीं मिलेगा। साथियों क्या कुछ ये मामला है और ये सरकार की क्या ये खेला है? ये खेला नहीं करना चाहिए था सरकार को। गरीब परिवारों का परिवार इसी राशन से चलता है, इसी तेल से चलता है, इसी चीनी से चलता है। आप इसे ऐसे नहीं काट सकते। तो साथियों विस्तार से पूरा बताएंगे और माननीय सीएम श्री मनोहर लाल खट्टर से मैं अपील करता हूं और हरियाणा खाद्य आपूर्ति विभाग, राशन विभाग है, उससे अपील करता हूं, सीएम साहब आप तो अंत्योदय की बात करते हो, अंत जमा में उदय, अंत का मतलब ना किसी कोई धर्म से नहीं, जाति से नहीं, किसी वर्ग से नहीं, अंत का मतलब है जो कमजोर है, जो पैसे से कमजोर है, उदय, उदय का मतलब उठाना, अंत्योदय दो शब्दों से मिलकर बना हुआ शब्द है, वो आप उसको अंत्योदय को अपना परिवार मानते हो। आज आपका परिवार आपसे पूछ रहा है आप कहां हो, आपने ये क्या किया, अपने परिवार के साथ कौन है ऐसा धोखा करता है। तो साथियों मुझे उम्मीद है सरकार इस पर कार्रवाई करेगी और मैं खाद्य आपूर्ति चंडीगढ़ इस वीडियो को भेजने का काम करूंगा। ऐसा खेला आगे ना हो, ये खेला रुकना चाहिए। साथियों विस्तार से संवाद में चर्चा करेंगे। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दिया, आप मेरे साथ जरूर जुड़े। Haryana Family Id हो, haryana BPL ration card हो, हरियाणा में केंद्र सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, हरियाणा में केंद्र का कुछ भी ऐसा हो जिसका लेना देना आपसे हो, जो आपके काम की खबर हो, सबसे पहले सबसे तेज सटीक और विश्वसनीय देने का काम करता हूं। साथियों हमारा मकसद भी जिस दिन हमने इस न्यूज चैनल की स्थापना की, BPL राशन कार्ड का मामला बने थे दिसंबर लास्ट में, 25 दिसंबर को सुशासन दिवस पर हमने उस दिन इस चैनल की स्थापना की। बड़ा वो सीएम साहब को देखने हम देखकर हमने इसको किया। उनका मकसद है अंत्योदय तक योजनाओं को पहुंचाना, अंत्योदय को उठाना, अंत्योदय तक सारी सुविधाएं देना। वही मैंने भी यही ठाना कि सीएम साहब ईमानदार हैं, अंत्योदय की बात वो करते हैं, मैं भी अंत्योदय के लिए क्या करता हूं। मेरा दो चैनल अलग चल रहे हैं, मैंने सोचा अंत्योदय तक योजनाओं की जानकारी पहुंचाने का काम मैं करूंगा। तो आज ये जो हुआ बेहद गलत हुआ। घर पे भी मेरे परी कुछ आए, बड़ी संख्या में लोग आए, इधर उधर से बहुत ज्यादा इसको लेकर परेशान है, बड़े कॉल मैसेज आ रहे हैं, इनको राशन मिलना चाहिए, ये राशन ऐसा नहीं होना चाहिए। ये मैं इस फैसले की मजम्मत करता हूं। यहां आप देखिए सितंबर माह में 88% एलोकेशन आने पर 12% को कम मिलेगा कार्ड धारकों को सरकारी राशन। तो ये पूरे हरियाणा के अंदर विभिन्न विभिन्न जिलों में ये खेल खेला गया है, यानी 100 कार्डों में से 88 कार्डों पर राशन आया। और यहां डीएफएससी श्री महेश यादव का कहना है कि डिपो धारक से कार्ड धारक समय पर जाकर अपना राशन लें, ताकि कोई यहां ये देखे अजीब गरीब बयान है।
DFSC district food supply officer Mahesh Yadav है, इसको कहना चाहिए था हम इन BPL वालों को राशन दिला के रहेंगे। क्या कह रहे हैं? कोटा राशन डिपो वाले से लड़ना नहीं, झड़कना झगड़ना नहीं, दे दे ठीक है, ना दे तो अपने घर आ जाना। ये क्या बेहुदा बयान है? ये क्या इनको आश्वासन देना चाहिए था डिपो होल्डर? या आप देखिए पूरा मामला सुनाता हूं। सितंबर माह में सरकार द्वारा BPL परिवारों को मिलने वाला राशन इस बार अट्ठासी प्रतिशत एलोकेशन आने पर बारह प्रतिशत लोगों को राशन कम मिलेगा। इस जिसकी जानकारी देते हुए जिला एवं खाद्य आपूर्ति विभाग के अधिकारी महेश यादव ने बताया कि डिपो धारकों से कार्ड धारक समय पर जाकर अपना राशन लें ताकि कोई अफरा तफरी ना हो। उन्होंने बताया कि सितंबर में अट्ठासी परसेंट एलोकेशन आने की वजह से बारह परसेंट लोगों को कम राशन मिलेगा। कम नहीं मिलेगा ही नहीं, कम नहीं मिलेगा ही नहीं। अट्ठासी प्रतिशत राशन कार्ड धारकों का राशन आया है, वो अट्ठासी प्रतिशत कौन है? कुछ नहीं है। जहां आगे तो वो दे रहा है, ये कोई स्कीम है? ये पहले आओ पहले पाओ की दे रहे हैं या डीएफएससी साहब? ये बयान नहीं है डीएफएससी साहब आपका, आप एक जिले के मालिक हो, यही कमोबेश बयान सब जगह आए हैं। क्या वो है? ये गरीब के साथ मजाक है, ये अन्याय है। उनके लिए व्यवस्था करनी चाहिए थी। चंडीगढ़ आपको अधिकारियों से बात करनी चाहिए थी, ये नहीं होना चाहिए। हम इनसे संपर्क करेंगे इस डीएफएससी से और इनसे बात करेंगे। आगे आप चंडीगढ़ इन गरीबों को राशन दिलाने का काम करिए। ये बारह परसेंट लोगों को कम राशन मिलेगा, ये मिल ही नहीं ना, मिला ही नहीं। मैं मशीन वाले बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि जी बट गया, अब माल नहीं है। बड़ी संख्या में सौ में से अट्ठासी लोगों को अब सितंबर माह में सरसों तेल चीनी गेहूं मिल रहा है। बारह बारह परसेंट राशन कार्ड वापिस अपने घर लौट रहे हैं। अब ऐसे ऐसे हैं जिनके झुग्गी झोपड़ी है, उनका परिवार इससे चलता है, वो किससे क्या कहे, किसकी मां से वो मां कहे, किसके पिता से पिता कहे, वो कहां से पाले पेट। तो ये आप देखिए, पैर जिससे लोग डिपो होल्डर से पहले आओ और पहले पाओ के आधार पर राशन लें, क्योंकि इस बार जिन लोगों को राशन नहीं मिलेगा वो डिपो धारक के साथ कोई जिद बहस ना करे ताकि व्यवस्था बनी रहे। यहां कह रहे हैं, वहां कम का जिक्र कर रहे हैं, यहां कह रहे हैं नीचे कि जिनको राशन नहीं मिलेगा वो डिपो होल्डर से जिद बहस ना करे। वो जिद बहस ना करे तो क्या करें डीएफएससी साहब? पेट का मामला है, पेट का, ये पेट का मामला है। गरीब व्यक्ति का खाना कहां से पेट भरे? क्या वो जिद बहस भी ना करे? क्यों नहीं आया मेरा राशन? वो पूछ नहीं सकता वो। आपने स्टेटमेंट जारी कर दिया, ये ठीक नहीं है, ये नहीं होना चाहिए था, ये नहीं, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था। खाद्य आपूर्ति विभाग ने जिला अधिकारी महेश यादव ने कहा कि उन्होंने सभी खाद्य आपूर्ति विभाग के निरीक्षक और उप निरीक्षकों को निर्देश दिए कि वे सभी डिपो धारकों की दुकान पर जाकर राशन वितरण कराएं और कार्ड धारकों को समझाते हुए राशन वितरण कार्य में सहयोग करें। वो कैसे समझेगा? वो गरीब कैसे समझेगा जिसको राशन नहीं मिलेगा? ड्यूटी लगा रहा है कि लड़ाई झगड़ा ना हो, आप बैठ जाना वहां। ये क्या तरीका है? एक स्टेटमेंट ये तो कह देते कम से कम कि हम सरकार से बात करेंगे, आपको राशन दिलाएंगे। ये स्टेटमेंट तो आपको कम से कम आश्वासन देना चाहिए था। आप तो भाई जिद मत करना, कार्ड धारकों से कह रहे हैं जिद मत करना, लड़ाई मत करना, झगड़ा मत करना, ये क्या तरीका है? आगे बोल रहे हैं अधिकारियों को निर्देश दे रहे हैं कि जी आपको बैठ जाना है ताकि व्यवस्था बनी रहे। डिपो धारक पिसेगा, गाड़ी मिलेंगी, सारे काम होंगे।
ये कहां गड़बड़ हुई है? वो गड़बड़ होनी चाहिए। आज 12% काटा है, कल को लगता है आधे लोगों का राशन 50% भी काट सकते हो। एलोकेशन नहीं बना, क्या मतलब है? ये गरीबों को सीएम साहब को पलीता लगाने का काम, और इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर कई अन्य और डिस्ट्रिक्टों में ये खेल खेला गया है। इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत बुरी अवस्था ये बनी हुई है। डिपो धारक स्वयं परेशान है, लेकिन बोल नहीं सकते। ये जहां हुई है खेल, वो खेल नहीं होना चाहिए था। वो परेशान है, क्या करे क्या ना करे। वो यहाँ उन्होंने कहा कि सितंबर माह में मिलने वाला राशन जल्दी बंटना शुरू कर दिया जाएगा। ये पूरा का पूरा फिर इन्होंने उनको कहा है डिपो धारकों द्वारा किसी प्रकार की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, लोगों को पूरा राशन वितरण करें समय पर, लोगों को पूरा, कहां से पूरा राशन डिपो धारक वितरण कर दें जब आप लोग पूरा ही राशन उनको नहीं दे रहा है, दे रहे हैं। गांव ग्रामीण में बोल रहे हैं डिपो धारक तो खा गया, अरे डिपो धारक के पास राशन ही पूरा नहीं आया, वो खाएगा कहां से? और मुझे लगता है ये सीएम साहब तक को ये बात नहीं पता है, सरकार के उस स्तर पे ये बात नहीं पता। ये लोकेशन नहीं बनी तो इन पे कार्रवाई होनी चाहिए, क्यों इन्होंने नहीं बनाई? अब वो गरीब परिवार है, इतना गरीब, इतना गरीब परिवार, व्यक्ति एक आया बोला हमें राशन नहीं मिला, ये मामला है। अब उसको क्या जवाब दे? क्या इसी तरह सरकार को आप पलीता लगाएंगे? या आपको कहा, क्या स्टेटमेंट है ये? डीएफएसओ है ये, ये स्टेटमेंट है, जिद बहस मत करो। आश्वासन का एक स्टेटमेंट आना चाहिए था, आश्वासन का बात करने का स्टेटमेंट आना चाहिए था कि जी हम प्रयत्न करेंगे, कोशिश करेंगे, सहयोग हम, हम ऊपर चंडीगढ़ बात करेंगे, जो ये लोग रहेंगे तत्काल इनको राशन मिले ये हम व्यवस्था करेंगे, और तत्काल ना मिले तो इनको आगे देने की व्यवस्था करेंगे। लोगों में भय का माहौल है, गांवों में अव्यवस्था बना हुआ है बुरी तरीके से, लोग परेशान है, बेहाल हैं। तो यही अपील माननीय सीएम साहब से है, हरियाणा प्रदेश सरकार से है, इस मामले को सॉर्ट आउट किया जाए। इन जो गरीब परिवार है, जिन जिन जिलों में ये खेल खेला गया है, उन गरीब, उन, उन खेलों, उन इस पूरे जो भी इसके अंदर दोषी हैं एलोकेशन के नाम पर, उन पर कार्रवाई की जाए। और इनको कार्रवाई भी ना तो कम से कम इन गरीब परिवारों को राशन जो रह गए हैं, बड़ी संख्या में मात्रा में रह गए हैं, 100 में से 12 लोगों को राशन नहीं मिल रहा है, ये हाल है। तो फिलहाल इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। मुझे उम्मीद है इस पर जो है कार्रवाई होगी, इस पर सरकार कुछ ना कुछ इन गरीबों के लिए व्यवस्था करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।